नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका।
पीपल के पत्ते का टोटका बहुत ही अचूक होता है। कहते हैं पीपल के वृक्ष में सभी देवी देवताओं के वास होते हैं और आपकी अगर पितृदोष है, काल सर्प दोष है या फिर कोई सुख प्राप्त नहीं हो पा रहा है, ग्रह नक्षत्रों के बुरे प्रभाव से परेशान है, तो इसके लिए पीपल के वृक्ष की सुबह दस बजे के पहले पूजा जरूर करनी चाहिए। और साथ ही अगर आपको विदेश जाने में अड़चने आ रही हैं, उन्नति में रुकावट हो रही है, धन प्राप्ति में कठिनाई हो रही है या फिर विवाह नहीं हो पा रहा है, सभी तरह के कार्यों के समाधान के लिए बहुत सारे टोटके किए जाते हैं पीपल के पत्ते से। पीपल के पत्ते को कहते हैं, अगर आप हनुमान जी को पीपल के पत्ते पर घी और सिंदूर से राम लिखकर शनिवार के दिन अर्पित करते हैं तो आप कर्जों से तो मुक्त होते ही हैं, साथ ही आपके रुके हुए पैसे भी आते हैं और बिगड़ा हुआ काम भी आपका बनने लगता है। साथ ही साथ आपकी जो लक्ष्मी आपके घर से रुष्ट होकर चली गई हैं, बरकत नहीं हो पा रही हैं, वो समस्या भी दूर हो जाती है। लेकिन आपने तो शनिवार को हनुमान जी को अर्पित कर दिया पीपल पत्ता, अब आप क्या करेंगे? उस पत्ते को उन्हें अर्पित करें। आप मंदिर में भी कर सकते हैं। अगर आपने सुबह अर्पित किया है तो शाम के समय मंदिर से घर ले आएँ और उसके बाद आपके घर में मिट्टी है, आंगन में छत पे टॉप है जिसमें गमले, जिसमें गाछ वगैरह फूल के लगे हुए हैं, उस मिट्टी में उस पीपल के पत्ते को दबा कर रख दे। आप देखिएगा धन की बरकत होने लगेगी और धन आपके घर में टिकने लगेगा। बहुत ही चमत्कारी और जादुई टोटका है, आप करके देखें। लगातार तीन शनिवार करना है और हनुमान चालीसा का पाठ करना मत भूलिएगा। आप सुबह या शाम जब भी इच्छा हो, मंगलवार और शनिवार के दिन आप लाइफ टाइम भी हनुमान चालीसा का पाठ करते रहेंगे तो सभी संकटों से आप बचे रहेंगे, सुरक्षित बने रहेंगे और आप पर बजरंगबली की विशेष कृपा भी रहेगी। आप उनके छत्र छाया में खुद को सुरक्षित महसूस करेंगे। आप हनुमान जी के शरण में आकर देखें, आपके जीवन की सारी वैभव प्राप्त होगा और सारी तकलीफें आपकी दूर हो जाएंगी। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखना मत भूलिएगा। धन्यवाद।
कि आप बहुत कष्ट है, कर्जा भी बढ़ गया, तकलीफें भी बढ़ गई, बहुत दुख भी बढ़ रहा है, कहीं परिवार सही नहीं चल रहा है, तो प्रयास करते रहा करो।